Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर चिंतन यानी Thinking. बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न आते ही हैं। तो ये आपकी यूनिट सेकंड ही चल रही है, इसके बाद आपकी एक और चैप्टर आएगा अभिप्रेरणा मोटिवेशन, और उसके बाद आपकी सेकंड यूनिट यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। तो यदि आपने अधिगम के सिद्धांत जो मैंने करवाए हैं वो नहीं देखे हैं तो उनको देखिएगा, क्योंकि वहां से प्रश्न हर बार आते ही हैं। आपकी जो शिक्षण विधियां हैं वहां पर भी अधिगम के सिद्धांत जो है वो इम्पोर्टेंट पार्ट रखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं चिंतन। सबसे पहले आपसे यदि क्वेश्चन पूछा जाए कि चिंतन क्या है, तो आप बोलेंगे कि चिंतन जो है वो सोचने को कहते हैं, यानी जो भी हम सोच रहे हैं वही चिंतन है। यानी इतने अच्छे तरीके से हम डिफाइन नहीं कर पाते हैं कि चिंतन क्या है, क्योंकि चिंतन जो है वो दिखाई नहीं देता है, इसीलिए इसे डिफाइन करना भी मुश्किल है। तो हम यहाँ पर बहुत अच्छे से देखेंगे कि चिंतन क्या है और क्यों किया जाता है चिंतन। चिंतन एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। यह ऐसी मानसिक प्रक्रिया है जो किसी समस्या या उद्दीपन तथा उसका समाधान यानी सही अनुक्रिया के बीच होती है। चिंतन एक अत्यंत मानसिक व्यवहार है। यानी हमें यह तो पता चल गया कि चिंतन जो है वो हमारे संज्ञान का पार्ट है, संज्ञानात्मक प्रक्रिया है, मानसिक प्रक्रिया है, और हम हमें जो समस्या होती है उसके समाधान के लिए हम करते हैं चिंतन। मानव में व्याप्त ऐसी मनोवैज्ञानिक क्रिया जो कि मानसिक भी हो सकती है और ज्ञानात्मक क्रिया, जिससे वह समस्या विशेष के समाधान के लिए सोचता है, वही चिंतन कहलाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि चिंतन जो है वह किसी समस्या से प्रारंभ होती है और समाधान पर जाकर समाप्त हो जाती है। यहाँ एक डायग्राम से देखिए, हम जो है चिंतन कहाँ से करते हैं। चिंतन जो है वो हमारी ज्ञानात्मक और मानसिक प्रक्रिया है, ये हमने जाना। तो चिंतन जो है वो हम मस्तिष्क से करते हैं। अब ये चिंतन क्यों किया जाता है? चिंतन इसीलिए किया जाता है ताकि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो जहाँ सबसे फर्स्ट समस्या आती है और अंत में समाधान आता है, तो बीच में जो चिंतन किया जाता है वही क्या है, Thinking है, यानी वही क्या है, सोचना है। चलिए अब हम डेफिनेशन के माध्यम से समझेंगे कि चिंतन क्या होता है। कागन तथा होमेन के अनुसार प्रतिमाओं, प्रतीकों, संप्रत्यय, नियमों एवं अन्य मध्यस्थ इकाइयों के मानसिक जोड़-तोड़ को ही चिंतन कहा जाता है। तो यहाँ बिल्कुल स्पष्ट होता है कि कोई भी प्रतिमा हो सकती है, कोई भी प्रतीक हो सकते हैं, कोई भी संप्रत्यय हो सक नियम हो सकते हैं। तो यही सब जो मध्यस्थ इकाइयों के मानसिक जोड़-तोड़ को ही चिंतन कहा जाता है। नेक्स्ट, सिल्वरमैन के अनुसार चिंतन क्या है? चिंतन एक ऐसी मानसिक प्रक्रिया है जो हम लोगों को उद्दीपन तथा घटनाओं के प्रतीकात्मक चित्रण द्वारा किसी समस्या का समाधान करने में मदद करता है। तो चिंतन क्या कर रहा है? चिंतन जो है वो समस्या का समाधान करने में हमारी हेल्प करता है, जो कि लोगों को कोई भी जो घटना होती है उसका जो प्रतीकात्मक चित्रण है उसके द्वारा समस्या का समाधान करने में हमारी हेल्प करता है, यही चिंतन होता है। नेक्स्ट डेफिनेशन है गैरेट के अनुसार चिंतन एक प्रकार का अदृश्य व्यवहार है, क्योंकि चिंतन जो है वो देखा नहीं जा सकता है। यह एक तरीके का अदृश्य न दिखाई देने वाला व्यवहार होता है, जिसमें सामान्य रूप से प्रतीकों का प्रयोग होता है। जब कोई भी प्रतीक हो सकते हैं, सिंबल हो सकते हैं, संप्रत्यय हो सकते हैं, तो चिंतन कैसा है, एक अदृश्य व्यवहार है। गैरेट की डेफिनेशन जो है वो इंपॉर्टेंट है, तो इसकी ट्रिक है, रैट देखते ही वह अदृश्य हो गया लेकिन प्रतीक छोड़ गया। रैट यानी जो चूहा होता है वो फटाफट से देखते ही देखते अदृश्य हो जाता है, लेकिन वो अपने प्रतीक जो है वो छोड़ जाता है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं, गैरेट की डेफिनेशन है जो कि रैट से मैंने बनाई है, और गैरेट यानी कि अदृश्य व्यवहार की ओर संकेत कर रहे हैं चिंतन को, तो रैट देखते ही वह अदृश्य हो गया। नेक्स्ट है रॉस के अनुसार। रॉस कहते हैं कि चिंतन मानसिक प्रक्रिया का ज्ञानात्मक पक्ष है। रॉस कहते हैं कि चिंतन जो है वो क्या है, वो मानसिक प्रक्रिया का केवल ज्ञानात्मक पक्ष है। ठीक है, तो याद रखना है कि चिंतन जो है वो ना तो शारीरिक पक्ष है, ना मनोगत्यात्मक पक्ष है, ना ही सामाजिक पक्ष है, यह एक ज्ञानात्मक पक्ष है। एक ही शब्द में रॉस ने चिंतन को डिफाइन किया है कि चिंतन जो है वो एक ज्ञानात्मक पक्ष है। वैलेंटाइन के अनुसार चिंतन क्या है, मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से चिंतन शब्द का प्रयोग उस क्रिया के लिए होना होता है जिसमें श्रृंखलाबद्ध विचार किसी लक्ष्य की ओर अविराम गति से प्रवाहित होते हैं। वैलेंटाइन ये कहते हैं कि चिंतन जब जो है वो हम जब करते हैं जब हमें किसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सोचना होता है, तो हम क्या करते हैं, चिंतन करते हैं। तो वैलेंटाइन की जो डेफिनेशन है उसे ट्रिक से हम याद कर सकते हैं। एक प्रेमी अपनी प्रेमिका से श्रृंखलाबद्ध विचार प्रकट करता है जिसमें कोई विराम नहीं होता है। तो वैलेंटाइन की डेफिनेशन जो कि प्रेमी प्रेमिका के ऊपर ही अधिकतर होती है, तो उसमें क्या आया है, श्रृंखलाबद्ध विचार। ठीक है, तो इसी तरीके से इनकी डेफिनेशन में एक वर्ड आया है श्रृंखलाबद्ध विचार। तो इस तरीके से आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट डेफिनेशन है वुडवर्थ के अनुसार कल्पना मानसिक हस्त व्यापार है। कल्पना यानी कि वही सोचना, तो सोचते हैं हम तो हम अपनी कल्पनाओं में रहते हैं, तो यह क्या है, एक मानसिक हस्त व्यापार है। मानसिक तौर पर क्या हो रहा है, ट्रेडिंग हो रही है इसमें। ठीक है, तो यही क्या है, चिंतन है। इसे हम याद रखते हैं, जैसा हमने वुडवर्थ की डेफिनेशन पहले भी याद की है, वुड की डेफिन वुडवर्थ की डेफिनेशन को वुड की लकड़ी यानी कि लकड़ी का व्यापार बहुत बड़ा होता है। इसी तरीके से आप याद रख सकते हैं कि चिंतन कल्पना मानसिक हस्त व्यापार है।
उसके बाद है चिंतन के साधन। यहाँ से प्रश्न जो है वो उठते ही हैं कि चिंतन के महत्वपूर्ण कौन-कौन से साधन होते हैं। महत्वपूर्ण चिंतन के चार ही होते हैं साधन। वो कौन-कौन से होते हैं? प्रतिमा, संप्रत्यय, प्रतीक और भाषा। ठीक है, प्रतिमा, संप्रत्यय, प्रतीक जिनको चिन्ह भी कहा जाता है, और भाषा। इसके अलावा चिंतन के अन्य साधन भी हैं, संकेत और कल्पना। चिंतन के साधन जो है वो कौन-कौन से हैं? देखिए, प्रतिमा यानी किसी भी प्रतिमा को देखकर सोचा जा सकता है, किसी भी कंसेप्ट जो है उसके बारे में सोचा जा सकता है, किसी भी सिंबल के बारे में। कोई भाषा जो होती है वह भी चिंतन को जन्म देती है, वह भी चिंतन का एक महत्वपूर्ण साधन है। यदि कोई व्यक्ति बोलता है और बोलते वक्त अपनी जो भी बातें होती हैं वह दूसरों को प्रकट करता है तो वह भी उसके बारे में सोचना प्रारंभ कर देता है, तो वह भी क्या है, चिंतन का एक साधन है। कोई भी साइन होते हैं, जब हम रोड क्रॉस करते हैं तो हमें साइन जो है वो मिलते हैं कि हम आगे की तरफ जाएं या फिर पीछे की तरफ हमें जाना था, तो ये सभी साइन जो है वह भी चिंतन के एक महत्वपूर्ण साधन है। संकेत जो भी रेड सिग्नल होते हैं सड़क पर, जो भी ग्रीन सिग्नल होते हैं, यह भी क्या होते हैं, चिंतन को जन्म देते हैं, क्योंकि हमारे ज्ञानात्मक पक्ष का हिस्सा है। तो ये सिग्नल देखते ही हमें सोचने में हम लग जाते हैं कि हमें रुक जाना चाहिए या फिर चले जाना चाहिए। इसी तरीके से कल्पना यानी इमेजिनेशन, यह भी चिंतन का एक महत्वपूर्ण साधन है। और यदि एग्जाम में यदि पूछा जाता है आपसे कि चिंतन के महत्वपूर्ण चार साधन कौन से हैं, तब आपका उत्तर होगा चिंतन के मुख्य रूप से चार साधन हैं, प्रतिमा, संप्रत्यय, प्रतीक या चिन्ह और भाषा। नेक्स्ट है चिंतन की विशेषताएं। चिंतन की कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं? फर्स्ट है मानसिक प्रक्रिया और ज्ञानात्मक प्रक्रिया। ये हमने देखा कि चिंतन जो है वो एक मानसिक प्रक्रिया है जो कि हमारे मस्तिष्क से संबंधित है और यह एक ज्ञानात्मक प्रोसेस है। सेकंड है अप्रकट व्यवहार। चिंतन जो है वो अदृश्य है, दिखाई नहीं देता है, इसीलिए इसे अप्रकट व्यवहार कहा जाता है। थर्ड है चिंतन में प्रतीक और प्रतिमाओं आदि का मानसिक जोड़-तोड़ होता है। जैसा कि हमने डेफिनेशन में भी देखा था कि कोई भी प्रतीक या कोई भी प्रतिमा होती है तो उसका हमारे माइंड में जो जोड़ तोड़ चल रहा होता है वही चिंतन कहलाता है। चिंतन एक मध्यस्थ प्रक्रिया है क्योंकि समस्या और समाधान के बीच में चिंतन जो है वो एक मध्यस्थ का कार्य करता है। नेक्स्ट है चिंतन एक प्रकार का आंतरिक संभाषण कहा जाता है, यानी आंतरिक तौर पर हम उसे सोच रहे होते हैं, हमारे मस्तिष्क में ये क्रियाएं चल रही होती हैं, तो ये एक तरीके का क्या होता है, एक संभाषण होता है। नेक्स्ट है चिंतन में अभिप्रेरणा का भी महत्व होता है। विक्टर के अनुसार सभी चिंतन लक्ष्य निर्देशित होते हैं, यानी चिंतन जो है वो कब किया जाता है, उसके लिए क्या होता है, एक लक्ष्य होता है, एक गोल होता है। यदि गोल निश्चित होता है तो उसके समाधान के लिए हम क्या करते हैं, कार्य करते हैं और हम सोचना प्रारंभ करते हैं। यही सोचना जो है वो चिंतन कहलाता है। नेक्स्ट है चिंतन मानव का एक क्या है, विशिष्ट गुण है, क्योंकि ये केवल मानव में ही पाया जाता है।
और किसी जीव जंतु में यह नहीं मिलता है, इसीलिए मानव का एक विशिष्ट गुण चिंतन होता है। विटेकर ने चिंतन को समस्या समाधान व्यवहार भी कहा है। इन्होंने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है कि चिंतन क्या है। चिंतन एक समस्या समाधान व्यवहार है, यानी चिंतन जो है वो केवल समाधान को प्राप्त करने के लिए ही किया जाएगा। चिंतन में समस्या समाधान में व्यक्ति सामान्यतः प्रयत्न तथा भूल करता पाया जाता है और उसके लिए वह बहुत सारी गलतियां भी करता है और उसके लिए क्योंकि उसे समाधान की प्राप्ति करनी होती है तो बहुत सारी कोशिश करेगा और बहुत सारी गलतियां भी करेगा जिससे कि वह अपनी समस्या का समाधान पा सके। नेक्स्ट है चिंतन के चरण। अब चिंतन के कौन-कौन से चरण होते हैं, कौन-कौन से स्टेप होते हैं, बिल्कुल आपको इसी तरीके से याद रखने हैं। तो चिंतन के चरण जो है वो चार हैं। समस्या की उपस्थिति, विभिन्न विचारों का आना, विचारों का लक्ष्य के साथ समायोजन और सक्रियता। फर्स्ट क्या है, चिंतन का चरण है कि समस्या होनी चाहिए। यदि समस्या की उपस्थिति है तो उसके बाद हमारे माइंड में विचार आएंगे उसका समाधान के लिए। नेक्स्ट, हमारे विचार जो है वो लक्ष्य के साथ एडजस्टमेंट बिठाएंगे कि जो लक्ष्य जो है उसके साथ जो हम सोच रहे हैं क्या वो सही है, और उसके बाद क्या होगी, सक्रियता, यानी कि करके देखेंगे। तो आज हम चिंतन के चरण यहाँ तक ही करेंगे। इसके बाद हमें चिंतन के प्रकार जो हैं वह भी समझना है, क्योंकि वहां से प्रश्न जो वो भी आते हैं कि चिंतन कौन-कौन से प्रकार के होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.